श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि 28 अप्रैल को वैशाख महीने की जो पंचमी तिथि है वो दिन आ गया है और ये वही दिन होता है जिस दिन हम सभी को अपने घर पे पंचमुखी दीपक लगाना होता है। इससे हमारी फैमिली में, परिवार में कभी कोई तकलीफ़ें नहीं आती हैं और पूरा परिवार हमेशा खुश रहता है। ठीक है, बहुत ही प्यारा सा संयोग है, बहुत ही प्यारा सा दिन है, तो आप सभी लोगों को ये दीपक आज अपने घर पर ज़रूर लगाना है। ठीक है ना। अब देखो, समझेंगे कि कैसे लगाना है, कहाँ पर लगाना है, इसकी बात हम लोग करेंगे। तो स्क्रीन पे आपको एक मिट्टी का दिया दिख रहा है, आप चाहें तो आटे का दिया ले सकते हो, आप चाहें तो मिट्टी का, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, है ना। आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको इस दीपक के अंदर घी डालना है। ठीक है, मेरे जितने भाई बहन वीडियो देख रहे हैं, अगर आपके पास में घी नहीं है तो आप तिल के तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। ठीक है ना, इतना बात समझ में आया। अब आपको क्या करना होगा, इसमें पंचमुखी दीपक बनाना है। आप क्या करोगे, सबसे पहले आप ऐसे करके बत्ती लगाओगे एक, तो इसके कितने मुख बन गए, दो बनेंगे, दो। फिर एक बत्ती आप ऐसे क्रॉस करके लगाओगे, कितने मुख बन गए, चार। और आपको एक छोटी सी बत्ती किसी भी साइड में आपको लगा देनी होगी, तो ये बन गए कितने, पंचमुखी दीपक बन गया। ठीक है, बन गया ना, बन गया। अब आपको इसमें घी डालना है, तिल का तेल डालना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। इस दीपक को यहाँ से उठाएंगे, उठाने के बाद में आपके पास में दो ऑप्शन होता है। ये काम आपको मंदिर नहीं जाना है, अपने घर पे ही आज शाम के टाइम पे प्रदोष काल में करना। ठीक है, जो पहला ऑप्शन आपके पास में है, अगर आपके घर में, घर के अंदर बेल का पेड़ है, चाहे तो गमले में लगाया है या फिर बड़ा सा पेड़ है, उस बेल पेड़ के नीचे आपको उस पंचमुखी दीपक को लगाना होगा। जो भी आपकी कामना है, अपने परिवार से रिलेटेड जो भी आपकी समस्याएं हैं, उन समस्याओं को कहते हुए आपको पंचमुखी दीपक जब लगाओगे तो जलाने के बाद में एक छोटा सा कमल गट्टा भी उस दीपक के अंदर ज़रूर डाल देना। इससे आपके घर की जितनी तकलीफें होती हैं वो तकलीफें दूर होंगी। ये तो बात होगी पहले ऑप्शन की। दूसरा ऑप्शन क्या है कि अगर आपके घर के अंदर महादेव का शिवलिंग है तब तो बहुत अच्छी बात है, वहीं पे आपको उस पंचमुखी दीपक को फिर से प्रज्वलित करना है, अपनी तकलीफें, अपनी परेशानियों को कह के, और एक कमल गट्टा फिर से डाल देना। यकीन मानिए, वैशाख महीने की जो पंचमी तिथि होती है ये सावन के महीने से कम नहीं मानी जाती है, इसीलिए आप सभी लोगों को इस उपाय को ज़रूर से ज़रूर करना होगा। ठीक है ना, करिएगा ज़रूर, भूलना किसी को भी नहीं है। तो यहाँ पे हम लोगों ने पहले उपाय की बात की है, आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। दूसरा उपाय भी बहुत स्पेशल है और ये उपाय आपकी फैमिली में, परिवार में कभी लड़ाई झगड़े ना हो, आपका पूरा परिवार एकजुट होकर के रहे, उसके लिए होगा। ठीक है ना, चलो समझने की कोशिश करते हैं। गलती से मैंने यहाँ पे स्क्रीन पे आपके सामने केसर लगा दिया, आपको केसर नहीं लेना है, आपको लाल चंदन लेना है। अगर लाल चंदन हो लाल चंदन ले लो, कुमकुम हो कुमकुम ले लो, रोली है तो रोली ले सकते हो। ठीक है, कुछ भी लेना। उसको एक छोटी सी कटोरी में डाल करके उसका गाढ़ा सा पेस्ट, बहुत ही गाढ़ा सा आपको पेस्ट बनाना। ठीक है ना, बनाने के बाद में आप चाहें तो पीला चंदन ले सकते हो, नहीं है लाल चंदन तो पीला चंदन भी ले सकते हो।
और पहुंच जाएंगे कहां पे, वट वृक्ष के नीचे। कोई जरूरी नहीं कि यह उपाय आप पंचमी को ही करो, किसी भी दिन कर सकते हो, लेकिन कोशिश करेंगे पंचमी तिथि पे करने की, ठीक है ना। सबसे पहले वट वृक्ष के नीचे पहुंचना, सुबह शाम दोपहर कभी भी जाना चाहो आप वहां पर पहुंचते ही सबसे पहले वट पेड़ की सात परिक्रमा करोगे। कितनी परिक्रमा करोगे? सात परिक्रमा बरगद के पेड़ की कर देंगे, ठीक है। करने के बाद में अपने परिवार का नाम और गोत्र बोल करके, चाहे तो लाल चंदन लिया है, लाल रोली ली है, पीला चंदन लिया है, जो कुछ भी लिया है उसकी पांच बिंदियां आपको वट पेड़ पे लगानी होंगी। कितनी बिंदियां लगाओगे? वट पेड़ पे आपको पांच बिंदियां लगानी होंगी। यकीन मानिए आपकी फैमिली में, परिवार में कभी कोई संकट नहीं आ सकता, पूरी फैमिली, पूरा परिवार आपका बहुत खुश रहेगा, ठीक है। यह उपाय कोशिश करेंगे पंचमी तिथि पे करने की। पंचमी को नहीं कर पा रहे हो, टाइम नहीं है, तो आप यह उपाय कभी भी कर सकते हो, ठीक है, लेकिन करना जरूर, भूलना कोई भी नहीं, ठीक है ना। चलो, तो यहाँ पे दो उपाय की हमने बात की है। एक बहुत ही स्पेशल, बहुत ही छोटे से उपाय की बात करने जा रहे हैं, जो कि इस वीडियो का तीसरा उपाय है। क्या इसके फ़ायदे होंगे, कहाँ पे करना है, कैसे करना है, इन सभी की बात तब करेंगे जब आप करोगे वीडियो को लाइक। और जितने भी भाई बहन मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, ठीक है ना। चलो समझते हैं। सबसे पहले तो ये बात कर लेते हैं कि भैया इस उपाय को हम करते हैं तो इसके हमें फ़ायदे क्या होंगे। इसके दो फ़ायदे होंगे। पहला फ़ायदा तो ये होगा कि अगर आपकी बरसों पुरानी कोई भी ऐसी इच्छा है, मनोकामना है जो अधूरी है, पूरी नहीं हो पा रही है, वो पूरी होगी। दूसरा, अगर आपके घर में कोई इंसान बहुत दिनों से बीमार पड़ा है, उसकी बीमारी ठीक नहीं हो पा रही है, तो भी आप इस उपाय को ज़रूर करेंगे, ठीक है ना। चलो समझते हैं। अब आपको लेना होगा दो सामान को। पहला तो आपको एक काली मिर्च लेनी होगी, ठीक है, सभी के घरों में काली मिर्च होगी, सिर्फ मात्र एक काली मिर्च खड़ी वाली लेंगे। उसके बाद में चावल का एक दाना लेंगे जो कहीं से टूटा ना हो, खंडित ना हो, चावल का एक दाना भी ले लिया। लेने के बाद में एक तांबे का लोटा लेंगे, उसमें जल भरेंगे, ठीक है, और इसी जल के अंदर आपको एक चावल का दाना और जो मैंने आपको एक काली मिर्च दिखाई है, उन दोनों को इसी कलश के अंदर डाल देंगे, ठीक है ना। डाल दिया। फिर आप इस कलश को उठाएंगे, पहुंच जाएंगे भोले शंकर के शिवलिंग के पास में, फेस रखेंगे उत्तर दिशा यानी कि नॉर्थ डायरेक्शन, और पूरा का पूरा जल एक साथ महादेव के शिवलिंग के ऊपर नहीं समर्पित करेंगे। यही लोग गलतियां करते हैं, ठीक है। जब कोई विशेष स्थिति में आप उपाय किया करो तो जल आपको पांच जगहों पर समर्पित करना है। हम सबको पता है महादेव का पूरा परिवार शिवलिंग के ऊपर ही विराजमान है, पता है आप सबको। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले उस जल को थोड़ा सा गिराएंगे भगवान गणेश के स्थान पे, थोड़ा सा जल गिराएंगे भगवान कार्तिक के स्थान पे, थोड़ा सा जल माता अशोक सुंदरी, थोड़ा सा जल कटी भाग पे, और बाकी के जब लास्ट में बच जाए जितना भी जल, जो भी आपकी समस्याएं हैं, मनोकामना है, बीमारी के लिए कर रहे हो, उसकी कामना करते हुए महादेव के शिवलिंग के ऊपर चढ़ा देना। यकीन मानिए वैशाख महीने की पंचमी का ये उपाय आपने कर लिया तो इच्छा तो पूरी आपकी होगी होगी, साथ ही साथ अगर कोई भी इंसान आपके घर में बरसों से बीमार पड़ा है तो उसकी बीमारियां भी बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएंगी, ठीक है ना। करिएगा ज़रूर, भूलना किसी को भी नहीं। तो यहाँ पे हम लोगों ने तीन उपाय की बात की है। एक बहुत ही ज़्यादा आसान से उपाय की बात करते हैं और आज के इस वीडियो का आखिरी उपाय है ना, चलो समझते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, इस उपाय को आप करते हो या करने जाते हो तो आपको फ़ायदा क्या होने वाला है। यह उपाय के सिर्फ और सिर्फ एक फ़ायदे हैं कि आप किसी को कंट्रोल कर सकते हो। कंट्रोल का मतलब क्या है कि अगर कोई इंसान बिना मतलब आपके ऊपर क्रोध कर रहा, बिना मतलब आपके ऊपर गुस्सा कर रहा है, चिल्ला रहा है, उल्टी सीधी चीज़ें आपके सामने कर रहा है, तो आप इस उपाय को ज़रूर करेंगे, ठीक है ना। देखो, उसके लिए आम सभी लोगों के घरों में क्या होगा, शहद होगा ही होगा। अरे होगा कि नहीं होगा? एक से दो चम्मच क्या लोगे, शहद ले लेना। शहद को लेने के बाद में आपको लेनी होगी काली मिर्च, ठीक है, काली सॉरी सॉरी <laughs> आपको लेना होगा काला तिल। शहद और काला तिल लेंगे। तिल लेने के बाद में एक तांबे का लोटा लेंगे, उसके अंदर जल भरेंगे और इसी जल के अंदर आपको काला तिल डाल देना है। शहद नहीं डालेंगे लेकिन काला तिल डाल देना और पहुंच जाएंगे भोले शंकर के शिवलिंग के पास में, ठीक है। मेरी बात बहुत ध्यान से सुनिएगा। स्क्रीन पे आपको महादेव का शिवलिंग दिख रहा है। सबसे पहले जो आपके पास में शहद है ना, उस शहद का लेपन महादेव के शिवलिंग के ऊपर अच्छे तरीके से करेंगे और जब शहद का लेपन करोगे तो आपको हाटकेश्वर महादेव का नाम लेना है। कौन से महादेव? हाटकेश्वर महादेव के नाम से आपको लेपन करना। लेपन करने के बाद में जो आपके पास में काले तिल वाला जल है वो उसी शहद के ऊपर श्रम्भेश्वर महादेव। जब शहद का लेपन करोगे तो हाटकेश्वर महादेव, लेकिन जब काले तिल वाला जल महादेव के शिवलिंग के ऊपर शहद के ऊपर समर्पित करोगे तो वहां पे आप सबको समर्पित करना होगा। जो नाम वैसे याद हो आप उस नाम से भी समर्पित कर सकते हैं, ठीक है ना। इतना काम समझ में आया आपको। इतना करने के बाद में जब आप जल वगैरह समर्पित कर दो तो आपके पास में एक बेलपत्र भी होना चाहिए। लास्ट में आप उस इंसान का नाम और गोत्र बोल करके उस एक बेलपत्र को समर्पित कर देना। यकीन मानिए, जो इंसान आपके घर में क्रोध कर रहा है, जो इंसान आपके घर में गुस्सा कर रहा है, उसका गुस्सा क्रोध सारा शांत हो जाएगा, ठीक है ना। बहुत प्यारा सा उपाय था। तो आप सभी लोगों को हाटकेश्वर महादेव और श्रम्भेश्वर महादेव के नाम से इस उपाय को जरूर करना। तो कोशिश की मैंने आप सभी को वैशाख पंचमी के बहुत ही प्यारे से उपाय बताए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आती हो तो लाइक करिएगा। आप लोग में से किसी को भी मुझसे फ़ोन पे बातें करनी है, मैसेज पे बातें करनी है, तो आप हमें इंस्टाग्राम या फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। उसके लिए आपको सर्च करना होगा thenaturalplanet 108। वहाँ पे हम लोग बहुत सारी बातें करेंगे। और जितने भी भाई बहन मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।